नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज हम HP TGT non medical TET की जो परीक्षा हुई थी उसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं और इससे पहले हमने जो जीके सेक्शन था उसको डिस्कस कर लिया है। अगर आपने अभी तक वो वाली वीडियो नहीं देखी है तो आप एक बार उसको भी ज़रूर देख लें। अभी वाली वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं, देखिए child psychology, development and pedagogy, teaching learning process, इसके बारे में एक से लेकर के तीस प्रश्न जो हैं ये हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। प्रश्न संख्या एक है, देखिए व्यवहार में परिवर्तन को सीखना कहते हैं जो कि अपेक्षाकृत होते हैं। तो ये है आपका विकल्प नंबर ए, इसका सही उत्तर होगा देखिए स्थायी। ठीक है, नेक्स्ट है देखिए पुरस्कार व दंड कारक हैं। तो ये हैं आपके पुनर्बलित, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होना चाहिए। अगर जो भी प्रश्न मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, अगर मुझसे कुछ त्रुटि हो जाए तो मैं चाहूँगा कि आप उसका सही उत्तर सब लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करें। कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर आप बता सकते हैं, ये मेरे अपने निजी प्रयास हैं। नेक्स्ट है देखिए अंतःस्रावी ग्रंथियों को नलिक वाहिनी ग्रंथियां कहा जाता है क्योंकि वे हार्मोन स्रावित करती हैं। तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर सी, रक्त में सीधे। नेक्स्ट है देखिए प्रश्न संख्या चार, पीयूष ग्रंथि को ग्रंथि भी कहा जाता है। तो इसको जो ग्रंथि कहा जाता है देखिए यह आपका विकल्प नंबर सी, मास्टर ग्रंथि। विभ्रम एक गलत प्रत्यक्षीकरण है, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होना चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए आइजेंक एक मनोवैज्ञानिक था। तो ये जो आइजेंक थे ये देखिए ये थे आपके ब्रिटिश के। हालांकि इनका जो जन्म कब हुआ था देखिए ये जर्मन में हुआ था चार मार्च उन्नीस सौ सोलह में, लेकिन इनका जो कार्य था वो कहाँ पर हुआ, ब्रिटेन में हुआ। इसके आधार पर हम इनको ब्रिटेन ब्रिटिश में ही रखेंगे। ठीक है, तो छः का सी सही उत्तर होना चाहिए। व्यवहार हमेशा होता है, तो देखिए ये होता है आपका अधिगमित, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होना चाहिए था। दोहराना एक भाग है, तो ये आपका उपरोक्त सभी, स्मृति भी, सृजनात्मक चिंतन भी और सीखना भी। अचेतन विचारों की प्रक्रिया किससे संबंधित है, तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए दोस्तों ये होना चाहिए था आपका उद्भवन, विकल्प नंबर बी। प्रश्न संख्या दस है देखिए आरबी कैटेल ने व्यक्तित्व परीक्षण बनाया है जिसे किस नाम से जाना जाता है, तो इसमें आएगा आपका विकल्प नंबर सी सोलह पी एफ, विकल्प नंबर सी इसका सही उत्तर होगा। देखिए नेक्स्ट प्रश्न है ग्यारहवां प्रश्न, स्मृति लोप शब्द का तात्पर्य क्या है। इसका जो तात्पर्य है देखिए ये आपका विकल्प नंबर ए, स्मृति का खो जाना। प्रश्न संख्या बारह है देखिए निर्णय लेना एक प्रकार का क्या है, तो यह है आपका विकल्प नंबर डी इसका सही होना चाहिए, समस्या समाधान। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए सृजनात्मकता क्षमता को किसके द्वारा सुधारा जा सकता है, सृजनात्मक क्षमता को किसके द्वारा सुधारा जा सकता है, तो इसका जो सही उत्तर होना चाहिए देखिए ए और सी में से एक होना चाहिए था। तो अगर आपको लगता है कि इसका जो करेक्ट आंसर आप जानते हैं तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। प्रश्न संख्या चौदह है देखिए इनमें से कौन सा संवेदी माध्यम है, तो उपरोक्त सभी होगा इसमें, दृष्टि भी, श्रवण भी और स्पर्श भी। दीर्घकालिक स्मृति तक रह सकती है? तो दीर्घकालीन जो स्मृति है ये आपकी जीवन काल तक रह सकती है। तो पंद्रह का विकल्प नंबर डी सही होना चाहिए। बिना भिन्नता की परिकल्पना को कहा जाता है, तो ये आपका देखिए शून्य परिकल्पना, विकल्प नंबर सी। मैक्स वर्दाइमर को किस क्षेत्र में जाना जाता है? तो ये है आपके देखिए सेवनटीन का होगा विकल्प नंबर बी, गेस्टाल्ट मनोविज्ञान। प्रश्न संख्या अठारह है देखिए, साइकी का अर्थ है और लोगोस का अर्थ है ज्ञान। तो देखिए साइकी का जो अर्थ है ये आपका सोल, आत्मा, विकल्प नंबर ए इसका सही उत्तर होगा। मनोविज्ञान की विषय वस्तु क्या है? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए यह होगा आपका व्यवहार का विज्ञान, विकल्प नंबर डी इसका सही उत्तर होगा। प्रश्न संख्या बीस है, फ्रायड ने कौन से संप्रदाय की स्थापना की? तो यह आपका मनोविश्लेषणवाद, विकल्प नंबर बी इसका सही उत्तर होगा। नेक्स्ट है देखिए, अनुवांशिकता जीन्स में पाई जाती है जो कि किससे मिलती है? तो यह आपका विकल्प नंबर इक्कीस का देखिए क्या होगा, विकल्प नंबर डी, माता और पिता। ठीक है, प्रश्न संख्या बाईस है देखिए, संवेदना सॉरी प्रत्यक्षीकरण संवेदना तथा किसके योग से बनता है? जो प्रत्यक्षीकरण बनता है देखिए आपका, इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा विकल्प नंबर डी, अर्थ। नेक्स्ट है देखिए, अभिवृत्ति व्यक्ति की किस दिशा को दर्शाती है? तो ये है आपका विकल्प नंबर बी, विशेष दिशा को, स्पेसिफिक है ना। प्रश्न संख्या चौबीस है देखिए, लिकर्ट विधि बिंदुओं का स्केल है। तो ये है आपके देखिए विकल्प नंबर बी या सी में से इसका सही उत्तर हो सकता है, पाँच या सात। एग्जैक्ट मैं आपको नहीं बता रहा हूँ दोस्तों, इसलिए मैं इसका उत्तर भी आपको नहीं बता पा रहा हूँ। अगर आपको लगता है कि आपके पास सही उत्तर है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताएँ ताकि सब लोगों तक सही जानकारी पहुँचे। अगला प्रश्न है देखिए, स्ववास्तविकीकरण आत्मसिद्धि का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा विकल्प नंबर सी, मैस्लो के द्वारा। दोनों एक्स और वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं, तो ये आपका विकल्प नंबर सी, पुरुष कोशिकाओं में 26 का। 27 है देखिए, जीन्स में कार्य करते हैं, तो ये आपका विकल्प नंबर सी, जोड़े। प्रश्न संख्या 28 से देखिए, मनोनिदान किसका एक भाग है? तो मनोनिदान जो भाग है देखिए यह है आपका विकल्प नंबर सी, इसका सही उत्तर होना चाहिए था 28 का, मनोशारीरिक विधि। ठीक है, परिकल्पना एक होता है, तो यह है आपका देखिए विकल्प नंबर डी, इसका सही उत्तर होना चाहिए, सिद्धांत का परीक्षण। आखिरी जो प्रश्न है देखिए साइकोलॉजी का, वो है कि प्रयोगों को, और इसका जो सही उत्तर होगा देखिए ये होगा आपका विकल्प नंबर बी, दोहराया जा सकता है। तो प्रयोगों को दोहराया जा सकता है, ये इसका सही उत्तर होगा। तो ये थे दोस्तों पूरे के पूरे एक से लेकर के तीस प्रश्न जो भी मनोविज्ञान से संबंधित पूछे गए थे या टीचिंग से रिलेटेड जो थे, उनको मैंने आपके बीच में डिस्कस किया है। अगर इन प्रश्नों में कुछ एक त्रुटियां रह गई हों तो आप वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। फिलहाल अभी के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे नई ऊर्जा नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया, जय हिंद।